अलग अलग ब्रांड के दो पॉपुलर स्मार्टफोन, एक तरफ Realme का Narzo 70 turbo 5G, वही दूसरी तरफ पोको का X6 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में टू थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ पोको के x6 5G को पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और to fifty six G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G को सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो एक तरफ पोको के x6 5G में Qualcomm Snapdragon seven S Gen two का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, वहीं दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G में MediaTek का Dimensity seven three double zero का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में से आप लोगों को Realme के Narzo 70 turbo 5G में बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। वहीं इन दोनों स्मार्टफोन के अगर antutu score की बात करी जाए तो एक तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G का जो antutu score निकल के आता है वो सेवन लाख ट्वेंटी थ्री थाउजेंड निकल के आता है। वहीं दूसरी तरफ पोको के x6 5G का जो antutu score निकल के आता है वो फाइव लैक्स नाइन्टी थ्री थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ पोको के x6 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड निकल के आता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए, जिस तरह गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में बेटर हो जाता है Realme का Narzo 70 turbo 5G, उसी तरह डिस्प्ले की क्वालिटी के मामले में बेटर हो जाता है पोको का X6 5G। Six point six seven inch की वन पॉइंट फाइव के रेजोल्यूशन वाली एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G में भी सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की full H D plus AMOLED display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। उन्हें स्मार्टफोन का अगर आईपी रेटिंग की बात करी जाए तो उसमें तो बेटर हो जाता है Realme का Narzo 70 turbo 5G, IP sixty five की रेटिंग देखने को मिल जाती है। वही दूसरी तरफ पोको के x6 5G में I P fifty four की ही रेटिंग देखने को मिल जाती है। इन दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो कैमरे के मामले में भी थोड़ा बेटर हो जाता है पोको का x6 5G। Back में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 64 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे एट प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और फोन के बैक कैमरे से फोर के वीडियो भी आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट तो देखने को नहीं मिलता है, पर फोन के बैक कैमरे से 4K वीडियो भी आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। स्मार्टफोन का अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो उसमें तो डिफरेंट देखने को नहीं मिलता है। एक तरफ poco x6 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर स्टोरेज टाइप की बात करी जाए तो उसमें तो फास्ट हो जाता है। Realme का Narzo 70 turbo 5G UFS 3.1 का स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ poco x6 5G में आप लोगों को UFS 2.2 का ही स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है। वही एक तरफ पोको के X6 5G में स्टोरेज स्पीकर के साथ साथ डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G में स्टोरेज स्पीकर को सपोर्ट देखने को मिल जाता है, पर डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। बैटरी सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो बैटरी और चार्जिंग स्पीड दोनों के मामले में बेटर हो जाता है। पोको का X6 5G 5100 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 67 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5000 mAh की ही बैटरी देखने को मिल जाती है, 45 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी एक अच्छे गेमिंग प्रोसेसर वाला ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आप लोगों को Realme के Narzo 70 turbo 5G की तरफ जाना चाहिए। पर अगर आप लोग स्मार्टफोन से गेमिंग एवरेज करते हो, एक अच्छी डिस्प्ले के साथ साथ एक अच्छा कैमरा स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो, ज़्यादा फास्ट चार्जिंग के साथ, आप लोगों को पोको के X6 5G की तरफ जाना चाहिए।